Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पिछले तीन से चार महीनों में कई राज्यों के और केंद्र शासित प्रदेशों के सीएम और governer बदले गए हैं और कई राज्यों में नए मुख्यमंत्री और राज्यपालों की नियुक्तियाँ की जा चुकी है। और इसके लिए ऑलरेडी मैंने आप लोगों को सेपरेट वीडियो अवेलेबल कराया था, लेकिन बहुत दिनों से आप लोगों की ये डिमांड आ रही थी कि इस टॉपिक को trick से कवर कराया जाए। तो आज का जो ये हमारा टॉपिक है, इसे हम कवर करेंगे trick के माध्यम से, ताकि आप लोगों को याद करने में आसानी हो, जिसमें कि हम भारत के 28 राज्यों के सीएम governer को देखेंगे और केंद्र शासित प्रदेशों के आठ उपराज्यपाल को डिस्कस करेंगे। ये सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए अंत तक वीडियो को देखिए। और यदि आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। और अभी तक यदि आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आप लोगों को हमारे किसी भी नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए हम स्टार्ट करेंगे आंध्र प्रदेश से। हमें याद करना है आंध्र प्रदेश के सीएम और governer. तो मैं आप लोग बता दूँ, आप केवल की पॉइंट याद रखेंगे और आप लोगों को सारे ही राज्य के सीएम governer याद हो जाएँगे। कनेक्ट करना है आप लोगों को राज्य के नाम, सीएम और governer के नाम को, तीनों को ही। अब देखिए इसे हम कैसे याद रखेंगे। आंध्र प्रदेश, इसे आप ऐसे याद रख सकते हैं, यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं जगन मोहन रेड्डी। तो मोहन कौन है? कृष्ण भगवान। और कृष्ण भगवान पर हमें क्या है? अंध विश्वास। अंध से आंध्र प्रदेश, विश्वास से विश्वभूषण हरिचंदन। तो मुख्यमंत्री हैं जगन मोहन रेड्डी और governer है विश्वभूषण हरिचंदन। फिर हमारा नेक्स्ट स्टेट है अरुणाचल प्रदेश। और इसके सीएम governer को याद करने की एक फनी trick है, इसे आप अदर वे में मत लीजिएगा प्लीज़। एक सहेली रहती है, वो अपनी दूसरी सहेली जिसका नाम है अरुणा, उसे कहती है अरुणा चल। तो अरुणा कहती कहाँ चलना है? तो उसकी सहेली कहती है कि पेठा खाने, यानी कि पेमा खांडू, पेठा खाने। तो अरुणा क्या बोलेगी, नहीं मैं पेठा खाने नहीं जाऊंगी, बीड़ी पीने चलना हो तो बता। थोड़ा सा फनी है लेकिन आप याद रख सकते हैं। तो पेमा खांडू ये है मुख्यमंत्री, बी डी मिश्रा है governer. फिर हमारा नेक्स्ट स्टेट है असम, और असम के मुख्यमंत्री हैं सर्वानंद सोनोवाल। इसे आप कैसे याद रखेंगे? एक फ्रेंड दूसरी फ्रेंड से कहती है कि आज शाम को हम जगदीश भगवान की आरती देखने चलेंगे। और क्यों देखने चलेंगे? क्योंकि आरती में सर्व आनंद की प्राप्ति होती है, यानी कि आनंद की अनुभूति होती है। आज शाम से असम, governer है जगदीश मुखी, यानी कि जगदीश भगवान की आरती, जिसे देखकर आनंद मिलता है, यानी कि सर्वानंद सोनोवाल है मुख्यमंत्री।
फिर हमारा नेक्स्ट स्टेट है बिहार। बिहार के जो मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार, इसे आप कैसे याद रख सकते हैं? तो चुनाव के समय आप लोगों ने ये लाइन काफ़ी सुनी होगी, बिहार में बहार है नीतीश कुमार है। तो सेम इसी तरह से आप याद रख सकते हैं, नीतीश कुमार है मुख्यमंत्री, governor है फागू सिंह चौहान। फिर हमारा जो नेक्स्ट स्टेट है छत्तीसगढ़, तो इसे आप ऐसे याद रख सकते हैं, केवल की पॉइंट पकड़िए। यदि आपका कोई दोस्त आपसे कहे कि आज मैंने 36 बाघ देखे, केवल की पॉइंट पकड़िए, 36 बाघ देखे, तो क्या आप बिलीव करेंगे? नहीं करेंगे। आप क्या कर देंगे? अनसुना कर देंगे। तो बस यही है हमारी trick, 36 से छत्तीसगढ़, क्या देखे? 36 बाघ, तो बाघ से बघेल, भूपेश बघेल है मुख्यमंत्री। आपने क्या कर दिया? अनसुना, यानी कि अनुसुईया, अनुसुईया है governor. नेक्स्ट स्टेट है गुजरात। गुजरात के जो मुख्यमंत्री हैं विजय रूपानी। अब देखिए इसे आप कैसे याद रखेंगे, गुजरात से और कौन बिलोंग करते हैं? भारत के जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, ये अपनी लाइफ में अभी तक कोई भी चुनाव नहीं हारे हैं। और क्यों नहीं हारे हैं? क्योंकि ये व्रत करते हैं, व्रत यानी कि उपवास करते हैं, इसलिए इनकी हमेशा विजय होती है। तो विजय रूपानी है मुख्यमंत्री, governor है आचार्य देवव्रत। नेक्स्ट स्टेट है गोवा। अब इसे आप कैसे याद रख सकते हैं? आपके किसी दोस्त ने आपसे कहा कि सावन का समय आ रहा है, गोवा घूमने चलते हैं, तो आप क्या कहेंगे? नहीं, मुझे मालिक छुट्टी नहीं देता, इसलिए मैं गोवा घूमने नहीं जा सकता। तो मुख्यमंत्री हैं प्रमोद सावंत, governor अभी हाल ही में बनाए गए हैं सत्यपाल मलिक। अब नेक्स्ट स्टेट है हरियाणा। इसे आप केवल एक भगवान के नाम से याद रख सकते हैं। क्या नाम है? हरिहर नारायण। ठीक है, तो हरि से हरियाणा, हरि हर नारायण, हर से मनोहर लाल खट्टर और नारायण से सत्यदेव नारायण आर्य। नेक्स्ट स्टेट है हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश में बंदरों की संख्या बहुत है, बंडारू दत्तात्रेय। बंदरों की संख्या क्यों ज़्यादा है? क्योंकि वहाँ पर श्री राम के जयकारे बहुत ज़्यादा लगते हैं। तो मुख्यमंत्री है जयराम ठाकुर, governor है बंडारू दत्तात्रेय। फिर नेक्स्ट है झारखंड। झारखंड के मुख्यमंत्री है हेमंत सोरेन और ये भी न्यूली अपॉइंटेड है। इसे आप कैसे याद रखेंगे? देखिए, झारखंड का मुख्यमंत्री बनना बहुत ही हिम्मत का काम है। क्या है? हिम्मत का काम। क्यों? क्योंकि यहाँ पर द्रौपदी की रक्षा करनी पड़ती है। तो द्रौपदी हैं governor, मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन। नेक्स्ट है कर्नाटक। अब इसे आप कैसे याद रखेंगे? एक भाई है जो दूसरे भाई से कहता है कि बस कर, नाटक मत कर। अपने छोटे भाई से कहता है कि भाई तू बस कर, नाटक मत कर, वरना मैं पापा को बता दूंगा। तो भाई बोलता है, वजू भाई वाला है governor, किससे बता दूंगा? पापा से। तो येदियुरप्पा ये हैं मुख्यमंत्री।
नेक्स्ट स्टेट है केरल। इसे आप रिलेट करेंगे करेले से। केरल, करेला सिमिलर है। आपकी माँ ने आपसे कहा कि करेले का जूस पी जाओ तो आप क्या कहेंगे? पीना नहीं है। पीना नहीं है यानी कि पिनरई। पिनरई विजयन है मुख्यमंत्री। करेले का जूस क्यों नहीं पीना है? क्योंकि कड़वा है। तो माँ क्या कहेंगी कि पीना नहीं है तो खा ले इसे। तो खान, आरिफ मोहम्मद खान है governor और मुख्यमंत्री है पिनरई विजयन। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश, भारत का हृदय प्रदेश। अब इसे आप कैसे याद रखेंगे? कमलनाथ। इसे मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था। मध्य से आप लोगों को रिलेट करना है तालाब के मध्य से। तालाब के मध्य में यानी कि बीच में क्या खिला हुआ है? कमल का फूल। और कमल का फूल किस कलर का है? लाल कलर का। तो कमलनाथ है मुख्यमंत्री, governor है लालजी दास टंडन। महाराष्ट्र, और इसे आप कैसे याद रखेंगे? तो महाराष्ट्र की राजनीति काफ़ी चर्चे में बनी हुई थी, आप लोगों ने देखा भी होगा। जो देवेंद्र कुमार फडणवीस थे, एक दिन के लिए सीएम भी बनाए गए थे, तो कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि यहाँ की राजनीति में चल क्या रहा है। तो जो उद्धव ठाकरे थे, उन्होंने क्या की? होशियारी की। कोशियारी से governor का नाम याद हो गया आप लोगों को। उद्धव ठाकरे ने होशियारी की और मुख्यमंत्री बन गए। तो उद्धव ठाकरे बने मुख्यमंत्री होशियारी करके, यानी कि भगत सिंह कोश्यारी हुए यहाँ के governor. नेक्स्ट स्टेट है मणिपुर, और इसे आप कैसे याद रख सकते हैं? मणिपुर से अच्छा कौन बिलोंग करती हैं? तो ये बिलोंग करती हैं मैरी कॉम, और मैरी कॉम बहुत ही वीर नारी है। तो बीरेन से वीर, एन बीरेन सिंह है यहाँ के मुख्यमंत्री, और मैरी कॉम है बहुत वीर, इन्हें किसी की नज़र न लगे, यानी कि नजमा ए हेपतुल्ला है यहाँ की governor. फिर हमारा नेक्स्ट स्टेट है मेघालय, और इसका की पॉइंट आप निकालेंगे मेघ। मेघ का मतलब क्या होता है? बादल, बादलों का संगम। संगम यानी कि यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम कॉनराड संगमा, governor है आर एन रवि, यहाँ का एडिशनल चार्ज है इनके पास, और इनका नाम आप कैसे याद रखेंगे? बादलों के बीच से हमारे पास क्या आता है? सूर्य का प्रकाश, यानी कि रवि का प्रकाश। तो मुख्यमंत्री हुए कॉनराड संगमा, governor है R N Ravi. Next state है मिजोरम। अब इसे आप कैसे याद रख सकते हैं? स्टेट के नाम में आप देखिए जोरम आ रहा है, और यहाँ के मुख्यमंत्री के नाम में भी है जोरम, तो जोरम जोरम, इस तरह आप लोगों को याद हो गया यहाँ के मुख्यमंत्री का नाम। और पी एस श्रीधरन पिल्लई, ये भी हाल ही में यहाँ के governor बनाए गए हैं। फिर हमारा नेक्स्ट स्टेट है नागालैंड। तो इसे भी मैंने आप लोगों को trick से याद कराया था, एन एन एन, एन से नागालैंड, एन से नेफ्यू रियो और एन से आर एन रवि। ध्यान दीजिए, नागालैंड के जो governor है आर एन रवि, इनके पास मेघालय का भी एडिशनल चार्ज है, जो कि मैंने अभी ही बताया है, तो दोनों ही आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है ओडिशा, तो इसे भी मैंने आप लोगों को ट्रिक से बताया था। इस नाम को आप थोड़ा सा उल्टा कर दीजिए, देखिए लिखा है ओडिशा, तो आप इसे कर दीजिए साड़ी, उड़ीसा से साड़ी। तो जो पत्नी होती है वो अपने पति से कहती है मुझे साड़ी चाहिए। कैसी साड़ी चाहिए? नवीन साड़ी, यानी कि नई साड़ी चाहिए जिसमें गणेश जी वाला प्रिंट हो, वो भी लाल कलर का। डिमांड तो काफ़ी होती है, बस आप लोगों को याद रखना है, केवल की पॉइंट याद रखने हैं, फनी हो सकता है, बस सिर्फ याद रखने के लिए हम कैसे भी याद रख सकते हैं। तो मुख्यमंत्री हुए नवीन पटनायक, governer है गणेशी लाल। फिर नेक्स्ट स्टेट है पंजाब। तो आप सभी जानते हैं पंजाब के जो व्यक्ति होते हैं उनका नाम थोड़ा हटके ही होता है, जैसे हरसिमरत, दलजीत, थोड़ा सा पंजाबी नाम। तो वैसे ये नाम हो सकता था अमरेंद्र, लेकिन पंजाब का है इसलिए होगा अमरिंदर सिंह। तो अमरिंदर सिंह है यहाँ के मुख्यमंत्री और बीपी सिंह बदनौर है यहाँ के राज्यपाल। नेक्स्ट स्टेट है राजस्थान, और इसे आप कैसे याद रखेंगे? राजस्थान की जो जनता है वो राज करती है, यानी कि मज़े में है। और क्यों मज़े में है? क्योंकि यहाँ के शासक हैं अशोक, सम्राट अशोक, इसलिए यहाँ की जो जनता है ये करती है राज। कलराज मिश्र है governer. फिर हमारा नेक्स्ट स्टेट है सिक्किम, और इसे आप कैसे याद रख सकते हैं? तो जो सिक्किम के लोग हैं बहुत प्रेम से रहते हैं। और क्यों प्रेम से रहते हैं? तो यहाँ की जो राजधानी है गंगटोक, यहाँ पर गंगा जी का प्रसाद फ्री में मिलता है, फ्री में मिलता है इसलिए खुश रहते हैं। तो मुख्यमंत्री हुए प्रेम सिंह तमांग, governer हुए गंगा प्रसाद। नेक्स्ट स्टेट है तमिलनाडु, और इसे आप कैसे याद रखेंगे? तो आप इस तरह याद रख सकते हैं कि तमिलनाडु ये है मंदिरों की भूमि, और मंदिर है तो पंडित पुजारी तो होंगे ही, यानी कि पुरोहित होंगे। पुरोहित कौन है? बनवारी लाल पुरोहित यहाँ के governer. और तमिलनाडु का ये नाम है थोड़ा हटके, आप लोगों को याद हो सकता है, एडापट्टी के पलानी स्वामी, थोड़ी तमिल लैंग्वेज आ रही है, तो ये हुए यहाँ के मुख्यमंत्री। फिर हमारा नेक्स्ट स्टेट है तेलंगाना, और इसे आप कैसे याद रख सकते हैं? तो यहाँ से की पॉइंट निकालिए आप गाना। आपने अपने दोस्त से कहा कि गाना गाओ, गाओ यानी कि राव, और कैसा गाना गाओ? तमिल में। तो आपका दोस्त कौन सा गाना गाता है? रघुपति राघव राजा राम। तो इस तरह आप कैसे याद रख सकते हैं? गाओ यानी कि चंद्रशेखर राव, कौन सा गाना गाओ? तमिल, यानी कि तमिलिसाई सौंदरराजन ने यहाँ की governer, और रघुपति राघव राजा राम यानी कि ये गाने का नाम है, और यही है यहाँ के चीफ जस्टिस राघवेंद्र सिंह चौहान। फिर हमारा नेक्स्ट स्टेट है त्रिपुरा। तो इसके लिए भी मैंने आप लोगों को trick बताई थी, त्रिपुरा यानी कि तीन, और यहाँ के जो मुख्यमंत्री है इनके नाम में भी तीन आता है, विप्लव कुमार देव, तीन नाम है, यानी कि तीन नाम है त्रिपुरा के मुख्यमंत्री के, और governer है रमेश बैस। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, और ये संन्यासी हैं, और इनका कोई परिवार नहीं है, लेकिन बहन है, बहन यानी कि बेन है, बेन का नाम है आनंदी बेन पटेल।
नेक्स्ट स्टेट है उत्तराखंड, और इसे आप कैसे कनेक्ट करेंगे? उत्तराखंड अपनी खूबसूरती के लिए जाना जाता है, लेकिन कई बार प्रकृति ने इसे क्षति भी पहुंचाई है। जो भगवान इंद्र हैं, इनका प्रकोप उत्तराखंड में ज़्यादा होता है। किस भगवान का? इंद्र। तो आप इसे कनेक्ट करिए त्रिवेंद्र, इंद्र त्रिवेंद्र। तो त्रिवेंद्र सिंह रावत है यहाँ के मुख्यमंत्री, governer है बेबी रानी मौर्य। नेक्स्ट स्टेट है पश्चिम बंगाल, और इसे आप कैसे याद रखेंगे? ममता बनर्जी, दीदी दीदी कहते हैं, आप सभी जानते हैं, ये है यहाँ की मुख्यमंत्री जगदीप धनखड़। इन्होंने काफ़ी धन छुपाया हुआ है जगदीप धनखड़। वैसे मैं कोई पॉलिटिकल कमेंट नहीं कर रही हूँ, सिर्फ याद रखने के लिए बता रही हूँ, अदर वे में मत लीजिएगा। जगदीप धनखड़, तो इन्होंने धन छुपाया है। ममता बनर्जी हैं मुख्यमंत्री और governer है जगदीप धनखड़। तो ये थे 28 राज्य। और जो हमारे केंद्र शासित प्रदेश हैं, इन्हें आप कैसे याद रख सकते हैं? देखिए, सारे ही इंपॉर्टेंट नहीं हैं, केवल वे केंद्र शासित प्रदेश इंपॉर्टेंट है जो कि चर्चे में रहते हैं। जैसे कि लद्दाख के पहले उपराज्यपाल बनाए गए हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट है राधा कृष्ण माथुर। साथ ही जम्मू कश्मीर के भी पहले उपराज्यपाल बने हैं, इसलिए इनका भी नाम इंपॉर्टेंट है गिरीश चंद्र मुर्मू। पुदुचेरी रहा है चर्चे में, इसलिए किरण बेदी यहाँ की हैं उपराज्यपाल। और दिल्ली के तो आप लोगों को याद रखना ही है, अनिल बैजल जी हैं। साथ ही जो दादरा एवं नगर हवेली है, ये रहा था चर्चे में, इसलिए यहाँ के भी राज्यपाल का नाम आप लोगों को मालूम होना चाहिए, श्री प्रफुल्ल पटेल। तो दोस्तों ये थी हमारी trick. I hope ये वीडियो आप लोग पसंद आया है। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिए और ऑनलाइन स्टडी पॉइंट को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। और लास्ट में मैंने आप लोगों को सभी राज्य के जो मुख्य न्यायाधीश हैं इनकी लिस्ट भी प्रोवाइड कर दी है, इसलिए इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.